बूर्निंग इस टोडेंट इस यार शोशल साइन्स क्लास और पहले आपका इसमें जो शिविक्स में आज चैप्टर कराएंगे पहले जोगरफी में आपका चैप्टर वाता ओवर रिसोर्सीज आज शिविक्स का चैप्टर है चैप्टर फर्स्ट था इंडियन कोंसिटूशन सेकुलरिजम एंड फंडामेंटल राइट्स एंड दूटीज भारतिय सविधान के ब दख्तर थैंडन चैप्टर था इंडियन कोंसिटूशन भारतिय सविधान सेकुलरिजम पंतर ध्रम निरफेक्स secularism and fundamental जो हमारे मोली का अधिकार है fundamental right rights and duties and duties देखिए यह आपका civics का first chapter है the Indian Constitution भारते सविधान धरम निरपेक्स मोली का अधिकार और हमारे करता हुए इसके बारे में आपको बता रहे सबसे पहले देखिए हम Constitution के बारे में जानेगे Constitution है क्या What is the Constitution What is the Constitution means सविधान हमारे देश की सासन विवस्ता जो चलती है वो सविधान के अंतरगत ही चलती है देखिए लाइक यानी गेम जैसे कोई हम गेम खेलते हैं कोई उसमें अगर समाज में कोई गेम है उसमें कुछ रूल्स होते हैं उन रूल्स को बना जाता है वो अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग तरह से होते हैं तो ऐसे ही समाज में भारतय समाज जो है एक बड़ा समाज है यहाँ पर अलग-अलग धरम के जाती के लोग रहते हैं उन सब को देखते हुए उन सब के हितों को ध्यान में रखते हुए इंडियन Constitution का निर्मान किया गया जो की रिटन में है A written document in which we find such rules is called a Constitution ऐसे नियम जो सभी लोगों के हित के लिए बनाए गए है और जिससे देश की सासन विवस्ता का निर्मान होता है देश की सासन विवस्ता चलाई जाती है इस तरह के सिस्टम को हम क्या बोलते है Constitutions बोलते है सविधान कहते है देखिए सविधान के गठन क्यों हुआ था सविधान क्यों बनाया गया Reason to have a Constitution सविधान बनाने के पीछे सविधान का गठन जो हुआ था निर्मान करने के पीछे क्या Reason थे ये बताना है देखिए इसमें There are seven reasons why It is good for a country to have a Constitution किसी भी Democratic country में लोकतंत्रक सरकार में सविधान का होना जरूवी है सविधान का मतलब है एक ऐसे नियम कानून जिसके अंतरगत देश की सासन विवस्ता को चला आयाता है इसके गठन की आप सकता क्यों पड़ी क्या Reason थे इसमें देखिए पहला तो है इसमें ऐसी विचार धराव का निर्मान किया गया जिसमें सभी लोगों की सभी नागरिकों की अकांकसाय थी और एक तरह से एक ऐसा agreement था एक ऐसा समझोता था विचारों का जहां पर सभी विचारों को समावेश किया गया सभी के विचारों को लिया गया देखिए भारतिय सविधान का जो निर्मान हुआ उसे लगवख निर्मान करने में लगवख तीन वर्स लगे थी हमारा जो देश का जो सभी धान है विचारों का सबसे बड़ा लिखित constitution है इसे बनाने में लगवख तीन वर्स लगे थी और इसे जब लागू किया गया था 26 जनवरी को लागू किया था के लोग रहते हैं, अलग-अलग जाती के हैं, ध्रम के हैं, सबकी अकांगसाओं अलग हैं, सबके जो डिमांड्स हैं वो अलग हैं, तो हमारे राजनेताओं ने उन सबके हितों को ध्यान में रखते हुए, उन सबकी अकांगसाओं को ध्यान में रखते हुए, एक ऐसे सविधान का निर्मार किया, एक ऐसे रूल नियम कानून का निर्मार किया गया, ताकि यहां के लोगों का अहित ना हो सके और लोगों को उनके अधिकार प्राप्त हो सके, किसी के साथ भेदभाव ना हो सके, Second the importance, purpose is to be define the nature of a country political system, दूसरा परपस ये था इसे बनाने का, कि जो यहां का देश की जो राजनेतिक सिस्टम था, यहां का जो राजनेतिक सिस्टम था, what type of government, किस तरह कि यहां की सरकार रहेगी, it defined the powers, इसने सरकार की सकतियों के बारे में भी बताया कि सरकार की सकतिया क्या होनी चाहिए, सरकार के प तो सरकार अपनी मनमानी चलाएगी, कोई भी सरकार हो, जैसे state government हो या central government हो, अगर state government है, वो कहती है, कुछ ऐसे नियम निकाल दे जो लोगों के लिए, कश्टकारी हो, तो कोई भी देश का नागरिक, जिससे सविधान ने अधिकार दिया है, वह है, अदालत में जाकर, निय अधिकारों की मान कर सकता है, और कई बर ऐसे example भी देखने को मिले है, जहां राज्य सरकार के नियमों को भी बदला गया है, ऐसा कब संभव होता है, ऐसा एक ऐसी लोगतांत्रिक सरकार में ही संभव हो सकता है, क्योंकि वहाँ सविधान ने सभी नागरिकों को समान अधिका कारों का इस्तमाल कर सकता है, देखिए, third signification reason why we need a constitution हमें सभी दान की जरुवत इसलिए पड़ती है, ताकि हम अपने आपको अपने आप से बचा सके, सेव कर सके, सेव सुरक्सित रख सके, अपने आपको अपने आप से, as defined, इसका मतलब यह है, rights of citizen, लोगों को पास ऐसे अधिकार है, ताकि वे कानून नियम ना तोड़े, देखिए हम सब के पास अधिकार है, सडक पर चलने का, लेकिन हमारा अधिकार के साथ हमारे क्या चुड़ी हुई है, हमारे rights के साथ साथ हमारे duties भी है, हमें अधिकार है सडक पर चलने का, लेकिन हमारा कर्तव भी है, कि ह हमें जब हम सड़क पे चले तो किसी को बाधा ना पहुचे, हमारा अधिकार है म्यूजिक सुननेगा, लेकिन हमारा कर्तव भी है कि हम म्यूजिक इस तरह से सुने ताकि दूसरे की भावनाव को ठेश ना पहुचे, दूसरा उससे डिस्टर्ब ना हो, तो इसलिए काया कि जो सविधान जो है, कॉंसिट्यूशन जो बनाया गया है, वो इसलिए है ताकि जो नागरिक है, वो कानून का दूरुपयोग ना कर सके और दूसरों की भावनाव को ठेश ना पहुचा सके, देखिए ये तो है सविधान का गठन क्यो जरूरी था, इसके बाद है, जो इंडियन कॉंसिट्यूशन वीजन एंड वैल्यूज, जो वीजन एंडियन कॉंसिट्यूशन की, वो देखिए 22 जनवरी 1947 में, कॉंसिट्यूशन असेम्बली ने अडॉक्ट किया था इसको, यानि बन तो गया था नवंबर में, लेकिन फिर इसको जो घोसित क किया गया, वो 22 जनवरी 1947, यहनि 22 जनवरी में इसको घोसित किया था, और लागू किया था, बाद में इसको 26 जनवरी को वहां सेट कर दिया गया, और तभी से गंतंत्र दिवस को मनाते हैं हर साल, Constitutional Assembly ने इसको अड़ेप्ट किया था, इसके बाद देखे, These are stated in the primble, जब सविधान, हमारा जो सविधान है, वो रिटन में है, एक बहुत बड़ी पुस्तक के रूप में है, जो काफी बड़ी है, लिखित में है, सारे जो नियम कानून है, कि अगर आप नियम का पालन नहीं करते तो आपके साथ क्या किया जाएगा, कोई राज्य सरकार अपना करतों में पुरा नहीं करती तो उसके खिलाब क्या किया जा सकता है, केंदर सरकार के भी इसमें दाइत हुए, राज्य सरकार के भी है, नागरिकों के भी है, जुड़ी सी, सभी के सब चीज का उसमें लि प्रस्टावना आती है एक जैसे हम बुक्स कोलते हैं जो सवीधान को जैसे इस टार्ट करते है पढ़ना तो उसमें समसे पहले प्रिमबल आती है प्रस्टावना भारत के लोग, प्रिम्बल देखें इसमें दी हुई है बुक में वी दा पीपल ओफ इडियाम भारत के लोग इसोल दा कोंसिटुशन सविधान के अंतरगत परभू संपंता सोसलिस्ट समाजवादी धर्धरम निरपेक्स लोगतांतरिक गनराज्य की स्थापना करेंगे इसमें नियाए है समानता है सवतंतरता है और इसमें पूरा दियावाए कि हम सवतंतरता के अधिन रहकर लोग काम करेंगे और राष्ट की उन्नती के लिए हम हमेशा काम करेंगे दा प्रिम्बल रिफ्लेक्ट दा वीजन एंड दा एमस ओव धा फाउंडिंग फादर ओफ इंडियन कोंसिट्वूशन दा प्रिम्बल जो है जो इसकी प्रस्तावना है यह रिफ्लेक्ट करती है वीजन ये जो वीजन का मतलब होता है जो हम आगे फ्यूचर में करने वाले है उसको दरसाती है हमारे लक्से को दरसाती है Father of Indian Constitution इसे पाया गया ये भारत की सवीधान का एक पिता के रूप में माना गया है प्रिम्बल को इवन तो हलाकि इसे कानून के द्वारा लागू नहीं क्या रह सकता की कानून बना दे भाई यहां से लागू करो यह नहीं संबब है इस एन इंपोर्टेंट डोकुमेंट यह एक महत्तुपूर्ण दस्तावीज है because it states the goal क्योंकि इसमें जो हमारे लक्से है before the nation राष्ट के परती और guides the policy makers और जो हम आगे हमें future में क्या करना है guide mark the sun के रूप में जो policies है जो policies बनाने वाले होते हैं देश में वो सब प्रिम्ब जो हमारे constitution है constitution से ही adopt करते हैं और उसी के according देश को चलाया जाता है all those of country which to afford the basic values जितने भी नियम कानून होते हैं देश के basic values जैसे की the primble a law that is against the spirit of the constitution avoid now let's try our abhum समझने की कोशिश करते हैं आदर्सों को समझने करते हैं कुछ आदर्स बताए हुए जो used in primble जो हमारे इसमें जो प्रस्तावना है इसमें सामिल किया गया है इन चीजों को to understand और हम उसको समझेंगे उसकी values को समझेंगे are upheld by our constitution दूसर देखे सबसे पहला है डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक परजातांत्रिक डेमोक्रेटिक क्या है डेमो क्रेटिक परजा परजातांत्रिक देखे हमारा जो देश है वो परजातांत्रिक परजा सही आपको यह clear होगा कि यहां की जो सासन विवस्ता है यहां की जो सरकारे है उसका जो निर्मान होता है वो यहां के लोगों के दुआरा ही होता है यहां के जो वे लोग अपना रिप्रजेंटिव चुनते है अपना पर्थिनिदी चुनते है उसके द्वारा ही गोवर्मेंट का जो है वो निर्मान होता है जैसे हमारे छेत्र है इसमें हमारे जो पर्थिनिदी है नंत किसोर गुजर जो है यह हमारे पर्थिनिदी है हमने ने कोई भी हमारी अगर कोई समस्या है तो हम उस समस्या का समधान अपने जो रिपर्जेंटिव है जो हमारे नेता है जो जिने हमने चुना है उनके पास हम जा सकते हैं और हम अपनी समस्या को भी बता सकते हैं तो democratic में जो है the people of India participate जो लोग होते हैं भारत के जो लोग है वो in governance वो सरकार में भाग लेते हैं थो representative के थो तेकिए भारत का हर नागरिक जिस जो की देश का नागरिक है व्यस्षक है उसे मत देने का अधिकार है मत देने का यानि की वोड देने का दिगार है वो उसके द्वारा ही सरकार का चुनाव किया जाता है लेकिन वो सिधे participate तो करता है भारत का परतेक नगरिक जो है वो participate तो करता है पोलिटिकल एक्टिविटीज में लेकिन वो डिरेक्ट नहीं करता अब यह थोड़ना कि अगर आपकी कोई समस्या आप सीधे वहाँ संसद में यार लोगसबा राजय समय पोहँ जाओगे वहाँ जागे नहीं आपने जो एक मेंबर चुना है जो अपने छेतर का जो MLA MP जो चुने है आपने वो आपकी समस्या आपकी जो बात है उसे वही लोगसबा राजय समवा तक पोहँचाते हैं तो democratic country में लोग जो होते है परजा यानि आम जनता जो है वो हिस्सेदारी होती है उसकी राज्ये में लेकिन वो किसके थुरू होती है रिपरजेंटी अपने परतिनीदी के दुआरा जिसको हम चुनते है adult population of the country किसे कौन चुनती है adult population यानि व्यक्ति चुनते है जो 18 वर्स से होता है जिसे वोड देने का दिकार होता है वो व्यक्ति अपना रिपरजेंटीव चुनता है country election are held regularly जो election है वो regularly होते रहते है the people can change a government और लोग सरकार भी बदल देते है if they are not satisfied with it अगर सरकार से संतुष्ट नहीं है सरकार से खुस नहीं है तो जो देश के जो लोग है वो सरका को change भी कर सकते है यह किस में होता है democratic country में होता है जैसे example के लिए जैसे 2011 से पहले जो किसकी government थी मौनमोहन सिंग सरकार थी जो Congress की सरकार थी लेकिन उसके 10 साल Congress की सरकार रही पहले उससे पहले बीजेपी की थी यानि कि यह change होते रहते है time to time अगर लोगों को कुछ सिकायत र रही थे पहले की पार्टी से तो उन्हें लोगों ने उस पार्टी को change करा और दूसरी सरकार को ले आए जो बीजेपी सरकारी समय जो सरकार है वो श्री नरेंदर दामुदर्दास मोधी जी जो हमारे परदान मंतर यह मानने परदान मंतरी उनके leadership में अब देश को हम आगे बढ़ा रहे है पहले डोक्टर मनमोहन सिंग जी थे वो कांग्रेस के थे अब जो सरकार है वो दूसरी है यह कैसे संबब हुआ अगर यहां डेमोक्रेटिक ना होता लोगतांत्रिक सरकार ना होती तो इस नोट पोसिबल तो वही रहते एक ही नित रहता राजा राजा राज इंटिव के द्वारा अपने परतिनिद्व के द्वारा सासन प्रनाली में भाग लेते हैं इसके बाद आयाता आपका रिपब्लिक देखिए यह गणतंत्र परजातंत्र और गणतंत्र में बच्चे कई बर कंफ्लूज हो आते लेकिन दोनों ही एक दूसरे से रिलेटिड है सेके डे आपका रिपब्लिक रिपब्लिक डे मनता है ना हर साल 26 जनुर्वर को गणतंत्र गणतंत्र देखिए अब हम रिपब्लिक के बारे में समझ लेते हैं अभी हमने डेमोक्रेटिक के बारे समझा और अब हम रिपब्लिक के बारे में समझते हैं Constitution of India, भारतिय सविधान ने प्रदान किये for an elected head of state, हर राज्ये को elected head of state, यानि किसी भी राज्ये का एक head चुना जा सकता है, who is known as the president, जिसे क्या माना जाता है, प्रेजिडेंट माना जाता है, यानि राष्टपती कहा जाता है, राष्टपती होता है तो उसको चुनने का अधिकार होता है, यह कैसे अधिकार कैसे हुआ, राष्टपती को जो है वो direct नहीं चुनते हैं, कि हम जैसे राष्टपती का चु में वे लोग राष्ट पती का चुनाव करते हैं जिनकी वोट जो लोग जादा समर्थन में होते हैं उसी उम्मीद्वार को चुन लिया जाता है उसी केंडिडेट को चुना जाता है तो यह उन्हें प्रेजिडेंट माना जाता है राष्ट पती को चुना जाता है वो एक फिक्स टाइम के लिए होता है उनका जो कारेकाल होता हो फिक्स होता है यानि कि पांच साल के लिए राष्ट पती को चुनाव होता है हमारे देश में फिर पांच साल के बाद दुबारा फिर चुनाव होते हैं तो अगर लोग सभा रा टाइम पीरेड़ होता है, पांच साल के बाद दुवारा फीर चुनाओ कराये जाते, इलेक्सन होते है और उसके बाद फीरे तो ये कोई हिरीडेटरी नहीं होता, means कि वपन्सानुगत नहीं होता ये भी, कि रास्टपती है, रास्टपती का बेटा है, उसका बेटा भी दूआरा फी राश्ट्पति बन जाए गा? नहीं है, ऐसा नहीं है बनसा नुगत नहीं है तो इस तरह की जो system है वो हमारे republic country में है लोगतांतरिक देश में है इसी लिए इंडिया को क्या काया आता है रिपब्लिक काया जाता है जो main main चीज़े जो सविधान ने हमें Constitution ने हमें दी है अब आता है नियाए देखें नियाए के बारे पढ़ेंगे जो सविधान को बनाने वाले फ्रेमर्स यानि सविधान को निर्मान करने वाले थे चन्न्नों निर्मान किया था वे चाहते थे तो built a society कि ऐसे समाज की इस्थापना किजिए so in which everyone gets justice जहां पर सभी को नियाई मिल सके फेर ट्रीटमेंट यानि अच्छा इलाज बोलते हैं यानि कि सब को समान रूफ से नियाई मिल सके अबर कॉंसिट्यूशन हैज प्रोवाइड़ फोर दा फेर एर इक्वल ट्रीटमेंट फोल ओल सिटिजन भी फोर दाला इसलिए हमारे सभीधान ने एक ऐसा नियाम कानून दिया हर सदस्य के लिए हर देश के हर नागरिक के लिए सब के लिए कानून समान है देखिए इसके एक्जामपल आप डेली लाइफ में भी देखते होंगे कि Constitution ने हमें सभी व्यक्तियों को समान अधिकार दिया है समान नियाई का अधिकार दिया है बड़े बड़े जो नेता भी है वो भी कराइम करते है जब वो फस जाते है पैसे में हर चीज में पावर में बहुत आगे होते है अधिकार दिया है कि नियाई सब के लिए बराबर है नियाए एक गरीब आदमी के लिए भी उतना ही बराबर जितना एक अमीराद मिला है, नियाए सब को मिलना चाहिए according to constitution, अगर कोई बड़ा आदमी भी कोई कितना ही परभावसाली व्यक्ति, अगर राष्ट पती भी परधान मंत्री से भी अगर कोई कराइम करते हैं, कोई तो इसमें यही बताया गया, justice, सविधान निर्माताओं ने ऐसे कानून का निर्मान किया, ऐसे सविधान का निर्मान किया, ताकि सभी लोगों को कानून के समख, fair treatment, यानि equal treatment, यानि सब के साथ समान परताओं हो सके, constitution also seek to ensure economic and social justice by reducing inequality of wealth and social justice, सविधान ने ये भी कहा है, ये भ पैसे के रूप में, ऐसा मानता नहीं होनी चाहिए, ये नहीं किये, भई मान लीजे, एक आदमी बहुत पैसे वाला है, एक आदमी गरीब है, तो जो पैसे वाला है, ऐसे कुछ cases होते हैं, मैं मानता हूँ कि ऐसे चीज़े हैं समाज में, लेकिन constitution के according अगर हम देखें, तो क ये मैं एक्जामबल आपको बताई चुका हूँ, पैसे में चाहिए कोई कितना ही जादा समरद्द साल ही है, लेकिन कानून के सामने वो छोटा ही है, ऐसे बहुत आप देखते भी आए दिन, कुछ ना कुछ सजा मिलती रहती है, लोगों जो गलत करता है, to achieve this, the constitution has provision for giving extra help, के लिए कुछ help दी दी है, facility दी है, उन लोगों के लिए, जो समाज में कमजोर work के है, for example, to improve the social and economic, ताकि उनको भी समाज में आर्थिक और सामाजिक रूप से, उनकी इस्थिती में बदलाव किया जा सके, untouchables, जिनको अच्छूत समझा जाता है, परसुडूल कास्ट, SC, SC, ST, OVC, other backward classes, constitution allows reservation to be made for this group, jobs, educational institutions, etc. देखिए, समिधान ने उन लोगों को, समाज में जो लोग गरीब तबके के थे, कमजोर, economic रूप से कमजोर थे, आर्थिक रूप से कमजोर थे, उनके लिए government, SC, ST, OVC, जिनको इस वर्ग में रखा गया है, उनके लिए reservation की विवस्ता की है, उनके जोब में उन्हें छूट मिलती है, education में, सिक्सा में, सिक्सिक संस्थानों में भी उनके लिए कुछ छूट दी जाती है, ताकि समाज में उनको बराबरी का हग दिया जा सके, इसके बाद देखिए, our constitution promote liberty, हमारा सविधान हमें सवतंतरता, समानता, भाईचारा, ये सब अधिकार प्रदान करता है, because these are essential, क्योंकि ये बहुत जरूरी है, building a just society, एक समाज का निर्मान करने के लिए, इनका होना बहुत जरूरी है, अगर सवतंतरता, समानता, भाईचारा नहीं होगा, तो समाज का गठन, सही प्रकार से, नहीं हो सकता, इसके बाद आते है, liberty, liberty means, सवतंतरता, अभी मैंने आपको न्याए के बारे में बताया था, justice के बारे में, इसके बाद आता है, liberty, liberty क्या है, ये topic के लिए करते हैं, the citizens of India, भारतिये जो नागरिक है, citizens of India, have been given the liberty, to express their opinion freely, constitution ने, constitution has given us all citizens of the people, देश के सभी नागरिकों को, सविधान ने, नियाए के साथ, साथ, liberty भी दिये, liberty किस तरह की दिये, liberty to express, अपने, जो हमारी राय है, opinion है, उसे हम आजादी के साथ, अपनी भावनाओं को, सवतंतरता के साथ, बिना किसी, डबाव के, हम उसको व्यक्त कर सके, to follow their own belief and to choose their own profession, हम अपनी विचारधारा, हमारे जो विचार है, उसे अपने तरीके से चूज कर सकते हैं, और हम अपने ही तरीके का, अपने जो हमने चूज किया profession, उस profession को हम चून सकते हैं, देखिए, सविधान अगर constitution ना होता, सविधान हमें इस तरह के अधिकार न देता, तो फिर जो समाज में विवस्ता फैल जाती, तो सभी को नियाय का अधिकार है और सवतंतरता का अधिकार है, मैंने आपको पहले ही बताया था, जो हमें rights मिले हुए है, rights के साथ साथ हमारे, क्या भी है, हमारी duties भी जुड़ी हुई है, हमें rights है liberty का, अधिकार तो है हमें, हमें अधिकार है कि चलो हम कुछ भी कहीं भी घूम फिर सकें, हम कोई भी profession चूज कर सकें, लेकिन profession ऐसा होना च चाहिए कि वो दूसरों का अहित ना करें, यह नहीं है कि हमें कुछ भी काम करने का अधिकार तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम हतियारों की smuggling करनी शुरू करते, उल्टे सिधे काम करने शुरू करते, इससे क्या होगा, हम इससे देश को, देश का नुकसान करेंगे हम, हमें इस तरह का कारे करना चाहिए, ताकि हम देश की progress कर सके, देखें यहां तक आपका liberty तक मैंने यह करा दिया, next class में आपका जो अगले topic है, people, power of the people, sovereign socialist, यह आगे आपको कराया जाएगा, और आज के लिए इतना ही, thank you.